Good morning everyone, let's start Vyas Academy online class Vyas Academy online class में आपका स्वागत है Today we are going to start chapter 2 My chapter name is Moments of Families Moments of Families का means क्या होता है? सबसे पहले हम वो जानते है Moments of Families का means होता है सर्वल families move from one place to another It means एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर जाने वाली जो कुछ परिवार होते हैं उसको उपन केते हैं Moments of Families मतला कि एक परिवार एक इस्तान से अपना गाउन छोड़े का अनादर सिटी है अनादर गाउन में जाता है उसको उपन केते हैं प्रवासी मतला कि एक इस्तान से छोड़के दूसरे इस्तान पर रहने के लिए जाता है जैसे एक्जामपल है सिख्षा के लिए, रोजगार के लिए या फिर उस गाउन में कोई अकाल, भूप मरी यह सब उसके क्या है? कारण है इन कारणों की वज़े से कुछ परिवारों को अपना गाउन छोड़के दूसरे गाउन में है, दूसरे शेहरों में जाना पड़ता है तो इसी तरह से इस चेप्टर में मैंने कुछ तीन पॉइंट लिए है जिससे मैं आपको पूरा वरगी करण करूँगी कि किस-किस रीजन से कोई परिवार अपना गाउन छोड़के जाता है जिससे first, बिट्टूस फैमली एक बिट्टू का परिवार होता है, वो अपना गाउन छोड़के क्यो जाता है वो मैं आपको पूरा डिटेल में बताती हूँ ठीके, जिससे first, बिट्टूस फैमली is one such family ठीके बिट्टू के पूरी क्या होते हैं परिवार होता है ठीके बिट्टू सब फैमली लिव्ड इन विलेज। बिट्टू का परिवार है वो कहा रहता है गाउं में रहता था ठीके इट डीड एग्रिकल्चर वो लोग वहां गाम में रेकी क्या करते थे एग्रिकल्चर मतलब खेती करते थे आप सबको पता ही है कि most of गाम में लोग क्या करते हैं खेती का ही कार्य करते हैं क्योंकि गाम में क्या फेसिलेटी होती हैं सिर्फ खेती ही होते हैं न तो वहाँ पे कुछ hospitals होते हैं, न वहाँ कुछ education होते हैं, जिससे उनको office work का कार्य मिल सकता है, इसलिए वो most of लोग घाओं के people क्या करते हैं, agriculture मतलब खेती बाड़ी करते हैं, ठीके, बिट्टू's family faced starvation due to famine for three years, starvation, starvation का मतलब होता है अकाल या भूक मरी, ध्यान से सुनना, starvation का मतलब होता है भूक मरी या अकाल, अब जो बिट्टू का परिवार था, वो famine for three years, मतलब तीन सालों से, बिट्टू का परिवार तीन सालों से, अकाल से या भूक मरी से जूज रहा था, मतलब परिस्ति का संगर्ष कर रहा था, मतलब उस धाम में न बारिश थी, न खान कांटीजली, थास बिट्टू went to his nephew's village along with his family and his cattle two, अब क्या होता है जो बिट्टू का परिवार होता है, ठीक है, बिट्टू का परिवार तीन सालों से, अकाल या भूक मरी से जूच रहा होता है, तो वो क्या करता है, कि एक दिन सोचता है, बिट्टू क्या करता है, अपना एक नेफिशे मतलब बतीजा, ठीक है, उसका जो बतीजा होता है, वो दूसरे गाव में रह रहा होता है, तो बिट्टू का पूरा परिवार उसके बतीशे के घाव में रहने के लिए जाता है, पूरा बिट्टू का परिवार और बिट्टू के cattle, वीद, cattle two worth here, मतलब इखक के गाओं में रहने के लिए ठीके देएर और गोट ऑस ओन रेंट एंड इन स्टार्टेट सर्चिंग फॉर संवर्प अब क्या करता है वह अपनी भाई के बती जी घर पे तो चला जाता है लेकिन वहां सिट एक दिन या दो दिन रुखता है ऐसा थोड़ी कि आप टाइम में दुखता है कि उनको एक शरन मिलती है फिर वहां रुक के अपने परिवार को मरों रोक के वह क्या करता है वहां पर रेंट प की रहे के लिए एक मकान ढूंता है रहने के लिए और उसके बाद वहां रहे क्या काम your Michigan क्या ढूंडू जिसे मैं अपने परिवार का पालन पोशन कर सको ठीक है after some he got work after कुछ दिनों के बाद उसको वहां पर काम मिल जाता है चाहे थेती भड़ी का हो चाहे मजदूरी का हो कुछ भी हो उसको एक काम मिल जाता है so he lived there only along with his family तो वो कुछ दिनों तक अपनी family के साथ उस गाम में रहता है it was not easy to live there मतलब अपने गाम को छोड़ना कोई बड़ी बात नहीं होती है अपने इतनी मुश्किल से अपना कोई भी जहां हम रहे जहां हमने बच्पन बिता है यहां बड़े हुए जहां नी पड़ाई कि जहां कुछ भी काम किया हो अपना गाओं चोना एक आमबादर नहीं होती हम चाहिए लेकिन अपना गाओं अपना होता है तो बित्टू भी क्या करा था अपने घाओं को immis करा राता मतलब उसकी लिए भूल पाना वो पॉसिबल नी थाीज को Capital वह अपने गाउन को क्या कर रहा था силь कर रहा था अफ्हिस भी आदर सीटी में जचालर के कोई बात नहीं हम रहे लेंगे लेकिन अपना दिमाग अपने आपने गाउं में तो भी आपने का वह कर रहा है याद कर रहा होता है आफटर few months he came to know that is his these village has received and this time- contempor to자는 something after month मैं कुछ महिन के बाद वह अपने गाहूं में जाने के लिए सोचता है वह सोचता है कि में अपने गाहूं वो वहाँ जाके क्या देखता है कि उस गाव में बहुत अच्छी बारिश होती है और वहाँ पे जो भी भूप मरी थी अकाल था वहाँ पे उसके बाद क्या हो गया वहाँ क्रशी होने लग गई खेती बाड़ी होने लग गई हर्याली आ गई पानी की ववस्ता हो गई तो वो देखके खुश हो जाता है ओ मेरे गाव में तो क्या हो गई बारिश हो गई what then he came back to his village with his family and cattle वह यह सारी condition देखने बाद क्या करता है वह अपने गाव में अपने परिवार को और अपने पश्यों को लेके वापस उस गाव में आ जाता है रहने के लिए तो यह चीज क्या होई एक इस्तान से दूसरे इस्तान पर जाना लेकिन वो क्यों जाता है उसकी क्या मजबूरी थी अकाल और भूग मरी तो इसी को अपन केते moments of families तो यह moments of families का first example था कि मले बिट्टू की reason की वज़े से किस की reason reason क्या था starvation मतलब अकाल या भूग मरी के कारण उसको अपना गावन छोड़ना पड़ा और वो दूसरे गावन में गया किस के लिए अपने परिवार का पालन पोशन करने के लिए thank you मिलते हैं next video में